zwigato इस मूवी का नाम एक वजह से हर जगह दिखाई दे रहा था और वो वजह है अपने Kapil sharma. तो Kapil sharma को कौन नहीं जानता। कॉमेडी शोज के बुझते चिराग को फायर में कन्वर्ट कर दिया the kapil sharma show के जरिए और हर घर में सीआईडी और क्राइम पेट्रोल की तरह पॉपुलर हो गए। सो zwigato का भी जब trailler आया था तो Kapil sharma से एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई थी और अब जब मूवी रिलीज हो गई है तो ये फायर है या डिजास्टर और वॉच वर्दी है या नहीं, ये filmy naari से पता कर लेते हैं। सो, मूवी की ड्यूरेशन कुछ एक घंटा पैंतालीस मिनट की है। Directed by nandita das. Zwigato story है मानस की, जो कि एक फूड डिलीवरी वाला है और कोविड की वजह से अपनी जॉब खो बैठता है और फंस जाता है रेटिंग्स और एल्गोरिथम की दुनिया में। तो मूवी का प्लॉट इस डिलीवरी बॉय के हर दिन के स्ट्रगल और सर्वाइवल के आसपास ही घूमता है, जिसमें आपको ये बंदा अपनी मोटरसाइकिल पे एक जगह से दूसरी जगह ज्यादा से ज्यादा डिलीवरी करने के चक्कर में सिर्फ भागता हुआ नजर आएगा, सो that कि वो अपने दिन की कम से कम दस डिलीवरी पूरी कर सके और उससे उसे कुछ एक्स्ट्रा पैसे मिल सके, जिससे वो अल्टीमेटली अपनी फैमिली का बेसिक खर्चा उठा सके। और अपने हस्बैंड को इस तरीके से स्ट्रगल करते हुए देख उसकी वाइफ प्रतिमा यानी कि shahana goswami भी कुछ ना कुछ और जॉब्स करने लग जाती है। तो मूवी का बेसिक प्लॉट यही है और इसका जो मोटिव था कि ऑडियंस को एक ऐसे बंदे से कनेक्ट कराना जिस बंदे से हमारा सामना ऑलमोस्ट हर दिन होता है, लेकिन फिर भी हम उनकी बैक स्टोरी पे इतना ध्यान नहीं देते। इसके डायलॉग्स जो थे वो trailler से मुझे बहुत अच्छे लगे थे, जैसे कि एक डायलॉग था जहाँ पे Kapil sharma कहते हैं,
या फिर वो मजबूर है इसीलिए मजदूर है।
तो उससे लगा था कि मूवी में कुछ ऐसे जबरदस्त डायलॉग्स हो सकते हैं जो ऑडियंस को ये सोचने पे मजबूर कर देंगे कि यार जो हमसे लोअर लेवल पे लोग रहते हैं उनकी लाइफ का स्ट्रगल हमसे कितना ज्यादा होता है, और वो एकदम आके ऑडियंस को hit करेगा। बट सैडली मेरी ये एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हुई क्योंकि मूवी में कुछ दो तीन डायलॉग्स ही ऐसे थे जो मुझे थोड़े से पावरफुल लगे। तो zwigato देखते हुए मुझे लगा कि हो सकता है स्टोरी में आगे कुछ ऐसा दिखाएंगे जो कुछ इम्पैक्ट क्रिएट करेंगे, बट मूवी का फर्स्ट हाफ जितना स्लो था उससे भी ज्यादा स्लो मुझे इसका सेकेंड हाफ लगा, जिसमें से कुछ सीन्स तो एक्स्ट्रा और बिना सेंस वाले लगे। मतलब अगर वो मूवी में नहीं भी होते तो भी काम चल जाता और उसकी जगह कुछ और एलिमेंट डाल के मूवी को इंटरेस्टिंग बना सकते थे। पूरी मूवी में आप ये सोचते रह जाते हो कि क्या इस फूड डिलीवरी वाले की लाइफ में कुछ अच्छा होगा भी या नहीं। तो मूवी की एंडिंग फ्रैंकली मुझे तो ऐसी पसंद नहीं आई। तो जब किसी मूवी की स्क्रिप्ट ऐसी कॉम्प्लिकेटेड होती है उसे संभालते हैं उस मूवी के एक्टर्स की परफॉर्मेंसेस। अगर मैं परफॉर्मेंसेस का बोलूँ तो Kapil sharma जो कि एक कॉमेडियन है, उनको ऐसे सीरियस रोल में देखना वो अपने आप में एक नई बात थी और उनका परफॉर्मेंस मुझे अच्छा लगा। बाकी Kapil sharma को जिसने आउटशाइन किया है वो है shahana goswami. उनकी एक्टिंग बहुत ही अच्छी थी। वो अपने कैरेक्टर में ऐसे फिट होती हैं कि अगर आप उन्हें देखोगे तो आप उन्हें श्योरली नहीं भूल पाओगे। और क्योंकि ये मूवी भुवनेश्वर में सेट की गई है इसलिए आपको इसमें उड़िया के कुछ डायलॉग्स मिलेंगे। नीचे सबटाइटल आते हैं तो समझ में आता है कि एक्चुअल में क्या बोला जा रहा है। बाकी मूवी का साउंड ट्रैक और बैकग्राउंड म्यूजिक भी मुझे इतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा। मूवी के लास्ट में एक सॉन्ग है जो थोड़ा सा प्लीजिंग है, बट अगेन इतना मेरे लिए तो वर्क नहीं किया। तो ओवरऑल zwigato एक अच्छी मूवी हो सकती थी अगर इसमें इतने सारे टॉपिक्स को एक साथ इंटर रिलेट नहीं किया जाता। मूवी का एक पर्पस होता और उसी पे चलती तो श्योरली ऑडियंसेस के दिल को छू जाती और एक इमोशनल कनेक्ट और एक इम्पैक्ट जरूर छोड़ती कि हमें अपने आसपास वाली सोसाइटी में ऐसे लोगों के साथ कैसे बिहेव करना चाहिए। तो मेरी तरफ से तो zwigato ये एक लेसन देने में चूक गई और मुझे इस मूवी से जितनी एक्सपेक्टेशंस थी वो उतना डिलीवर नहीं कर पाई। तो मेरी तरफ से तो अगर zwigato को थिएटर की बजाय ओटीटी पे रिलीज किया जाता तो एक बार को ऑडियंस को ये मूवी देखना इतना नहीं खलता, क्योंकि मैक्सिमम इंडियन ऑडियंस को मांस मसाले वाला कंटेंट ज्यादा पसंद आता है। तो ओवरऑल अगर आपको ऐसी कोई मूवी देखनी है तो आप zwigato को स्किप भी कर सकते हो और उसके बदले आप सिटी लाइट्स या मसान जैसी मूवी देख सकते हो जिसमें एक्चुअल में आप कैरेक्टर्स के साथ एक इमोशनल कनेक्ट फील करोगे और जो ऑडियंस तक एक लेसन डिलीवर करने में भी सक्सेसफुल है। और मैं पर्सनली सोचती हूँ कि KAPIL SHARMA में पोटेंशियल बहुत है, तो उन्हें एक्सपेरिमेंट करते रहना चाहिए और होपफुली हमें उनकी तरफ से नेक्स्ट एक बढ़िया मूवी देखने के लिए मिलेगी। तो बस यही था इस मूवी का पूरा रिव्यू। तो आपको कैसी लगी वीडियो वो मुझे आप comment सेक्शन में जरूर बताना और अगर ऐसे ही कंटेंट के बारे में और जानना चाहते हो तो बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मैं मिलती हूँ आपको फिर किसी ऐसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।